राजधानी दिल्ली के शाहबाद डेयरी में साक्षी हत्याकांड के बाद एक और सनसनीखेज हत्याकांड की वारदात साउथ दिल्ली के राजू पार्क इलाके से सामने आ रही है। इसमें भी बुरी तरह से चाकू से ताबड़तोड़ हमला करके एक शख्स की हत्या कर दी गई। सी सी टी वी में साफ दिख रहा है कि किस तरह से दो आरोपी एक युवक पर बुरी तरह से चाकू गोद रहे हैं। इस युवक की हॉस्पिटल में मौत हो गई। बताया जा रहा है कि उसकी बॉडी पर एक दर्जन से ज्यादा जख्म के निशान मिले हैं। मृतक की पहचान सचिन के रूप में हुई है। यह राजू पार्क इलाके का रहने वाला था।
उम्र उसका तेईस साल है, नाम सचिन कुमार है। अभी वो जॉब जॉब नहीं कर रहा था, बल्कि पढ़ाई वढ़ाई कर रहा था। तो पढ़ाई ख़त्म करके अपना छोटा मोटा काम ऐसे कंप्यूटर वम्प्यूटर का सिखवा रहे थे उसे। अब साथी संगत जो भी हो, क्या है नहीं है, ये सर हमें पता नहीं है, ठीक है। उसी ने किसी ने आकर के उसको यहाँ पर चाकू मार दिया। दो आदमी था या तीन आदमी था, लोग बता रहे दो तीन आदमी था, ठीक है।
अच्छा।
लोग बता रहे वो बता रहा हूँ मैं, क्योंकि मैं आंखों से देखा नहीं हूँ अभी।
अच्छा।
मृतक के रिश्तेदार का कहना है कि जिस जगह पर चाकू मारकर सचिन की हत्या की गई, वहां पर अक्सर आवारा किस्म के लड़के घूमते रहते हैं, लेकिन पुलिस की पेट्रोलिंग नहीं होने की वजह से इनका आना जाना यहां पर लगा रहता है। जब सचिन को चाकू मारा गया उसके बाद पुलिस को कॉल की गई, लेकिन पुलिस काफी देर बाद आई, जिसकी वजह से खून और ज्यादा बह गया और उसे हॉस्पिटल ले जाने के बाद डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
टाइम का अभी ग्यारह से बारह बजे के करीब की बात है।
हम्म।
वहाँ पे एक लड़का है, मेरे दोस्त का भाई है, जिसका नाम सचिन कुमार है, जिसको चाकू मारा है।
हम्म।
दो लड़के ने उसको उसको बड़ी बुरी तरीके से मारा चाकू, और वो अभी ट्रामा सेंटर उसको लेके गया है और वहाँ से इंफॉर्मेशन आई है, उसके बड़े भाई का कॉल आया है कि वो डेथ हो गया है।
हम्म। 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 किस तरीके का पहले से कंप्लेंट दिया हुआ था, कुछ ऐसा?
ये देखिए, सबसे पहली बात तो यहाँ पे पुलिस कोई निगरानी नहीं करती।
इस मामले की पुष्टि करते हुए डी सी पी साउथ चंदन चौधरी ने जानकारी दी है कि मृतक राजू पार्क के सी ब्लॉक का रहने वाला है। नेबसराय थाना की पुलिस ने इस मामले में एफ आई आर दर्ज कर ली है और आरोपियों की धरपकड़ के लिए छानबीन शुरू कर दी है।